Hello दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और Gadgets To Use के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज का ये वीडियो है PUBG के बारे में। PUBG एक ऐसा गेम बन गया है जो कि आज के समय में हम जैसे रिव्यूअर्स के लिए एक बेंचमार्क बन गया है, जिस बेंचमार्क के बेसिस पे हम फ़ोन की परफॉर्मेंस को टेस्ट कर सकते हैं। कौन कौन से फ़ोन यहाँ पे इंडियन मार्केट में ऐसे हैं जिनके अंदर आप PUBG खेलेंगे तो खुश रहेंगे, आपको मज़ा आएगा, गेमिंग एक्सपीरियंस अच्छा मिलेगा और साथ ही साथ ये फ़ोन पावरफुलनेस के हिसाब से अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस में भी ये फ़ोन टॉप नॉच हैं। तो यहाँ पे मैं बताऊंगा मैं आपको 7 ऐसे फ़ोन जो कि PUBG खेलने के लिए बिल्कुल परफेक्ट हैं और इनमें आप PUBG खेल सकते हैं। अलग अलग प्राइस पॉइंट बता दूंगा, तो ऐसा कुछ नहीं है कि भाई महंगे महंगे फ़ोन। तो पहला फ़ोन है यहाँ पे Realme 1। जी हाँ, Realme 1 बहुत ही बढ़िया फ़ोन है। Realme 1 के अंदर आपको जो हार्डवेयर मिलता है वो Helio P60 वाला हार्डवेयर है, जो कि MediaTek की तरफ से बहुत ही बढ़िया 12 नैनोमीटर वाला प्रोसेसर है और ऐसे में ये प्रोसेसर बहुत ही अच्छा है ओवरऑल परफॉर्मेंस के हिसाब से। हालांकि एक चीज़ है जो कि आपको परेशान कर सकती है PUBG खेलते समय, वो ये है कि यहाँ पे जो टच स्क्रीन है वो इतनी रिस्पॉन्सिव नहीं होती और जब भी हाई ग्राफिक सेटिंग्स में फ़ोन चलता है या गेम चलता है तो उस टाइम पे लैग देखने को मिलता है। ये कुछ नोटिस किया है हमने Realme 1 में। मीडियम ग्राफिक इंटेंसिटी से अगर आप खेलेंगे PUBG तो बिल्कुल स्मूथ चलेगा बिना किसी परेशानी के। ओवरऑल गेम प्ले स्मूथ है अगर आप ज्यादा हाई ग्राफिक सेटिंग्स पे फोन को नहीं खेलते हैं। By default medium graphic settings में Realme 1 पे ये गेम चलता है। इसके बाद जो अगला फोन है जो कि बहुत ही बढ़िया है और इवन बेटर है Redmi Note 5 Pro से, यहाँ पे Zenfone Max Pro M1 बेहतर परफॉर्म कर रहा है गेमिंग में compare to Redmi Note 5 Pro। खासतौर से PUBG की अगर हम बात करें, PUBG के अंदर यहाँ पे इस फोन के अंदर फ्रेम ड्रॉप्स हमें देखने को मिलते हैं, जो कि होता ही है जब एक्सट्रीम ग्राफिक्स आ जाते हैं। 4 GB वाला वर्जन, 4 GB RAM वाला वर्जन जो है हमने यूज़ किया है यहाँ पे, और Adreno 519 GPU होने की वजह से और स्टॉक Android UI होने की वजह से ओवरऑल गेमिंग की performance Asus Zenfone Max Pro M1 में बेहतर है। खासतौर से 6 GB वाले रैम वाला वर्जन जो है उसमें तो और भी बेहतर है। जो अगला फोन है यहाँ पे वो नया फोन है, हमने लिस्ट में इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि बहुत ही पॉपुलर फोन है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Mi A2। ये फोन के अंदर PUBG ठीक ठाक चल जाता है, मीडियम ग्राफिक सेटिंग्स में ही चलता है। तो अभी तक जो भी फोन मैंने बताया है उनमें मीडियम ग्राफिक सेटिंग्स पे ही चलता है। एक है रॉक स्टार फोन, यहाँ पे बिल्कुल रॉक स्टार मैं इसलिए कहूंगा क्योंकि इस फोन का नाम है Honor Play इस फोन ने आके 20,000 के अंदर बिल्कुल धमाल मचा दिया है, क्योंकि ये फोन के अंदर अल्ट्रा मोड में चल जाता है, HDR mode में चल जाता है बेसिकली PUBG। HDR यानी कि बिल्कुल एक्सट्रीम अच्छे वाले ग्राफिक्स, कुछ वैसे वैसे ग्राफिक्स जैसे कि मिलते हैं आपको OnePlus 6 में। Kirin 970 वाला CPU इसमें दिया गया है और ऐसे में इस फोन का जो हमारा 6 GB RAM version है उसमें हमने ये सब चीज़ें टेस्टिंग की है। तो ऐसे में 4 GB वाला वर्जन अगर आप देख रहे हैं तो उसके बारे में ज़्यादा नहीं कह सकता, लेकिन Honor Play overall gaming performance में बेहतर है क्योंकि यहाँ पे GPU turbo technology use की गई है और PUBG इस फोन के अंदर सबसे बढ़िया चलेगा। तो अगर आपको पैसे भी ज़्यादा खर्च नहीं करने हैं और PUBG बिल्कुल स्मूथली हाई ग्राफिक सेटिंग्स पे चलाना है तो आपको लेना चाहिए सिर्फ और सिर्फ Honor Play। इसी के साथ अब हम बढ़ते हैं आगे। तो 30,000 रुपए की छलांग लगाते ही हमारे पास आया है Asus Zenfone 5Z, जो कि ओवरऑल परफॉर्मेंस में बढ़िया है। इस फोन पे भी हाई FPS settings पे आपका जो है गेम चलता है, बिल्कुल लैग वगैरह नहीं दिखता है। HD mode में चल जाता है Asus Zenfone 5Z में PUBG। हालांकि Honor Play जो कि 20,000 रुपये का है उसमें HDR mode में चल जाता है गेम। तो ऐसे में डेफिनेटली Honor Play यहाँ पे Asus Zenfone 5G से बेहतर है, खासतौर से PUBG की ओवरऑल परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें और हाई FPS की बात करें। इसके बाद है Huawei की तरफ से Nova 3 जो कि अल्ट्रा FPS में, लेकिन ये फ़ोन की प्राइस अगेन 30,000 रुपये है। HDR mode में चल जाता है इसमें PUBG और अल्ट्रा FPS है, यानी कि अच्छे खासे FPS मिल जाते हैं, कहीं कोई फ्रेम ड्रॉप जो है देखने को नहीं मिलेंगे। और सबसे ऊपर जो है यहाँ पे PUBG की परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर आपको चाहिए अल्टीमेट गेमिंग फोन, बिल्कुल स्मूथ फोन, बिल्कुल बढ़िया फोन कैमरा के हिसाब से, तो आपको लेना चाहिए OnePlus 6। जी हाँ, OnePlus 6 यहाँ पे बिल्कुल टॉप पे है, क्योंकि OnePlus 6 पे जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो लाजवाब है और वो गेमिंग परफॉर्मेंस डेफिनेटली सबसे बढ़िया है। पैसे ज़रूर लगते हैं लेकिन यहाँ पे 35,000 रुपये लग जाते हैं आपके। 35,000 रुपये में आपको वैल्यू फॉर मनी फ़ोन मिलता है और ऐसे में गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी मिलती है, डे टू डे परफॉर्मेंस भी अच्छी मिलती है। तो OnePlus 6 definitely top पे है, लेकिन यहाँ पे सेकंड नंबर पे इन सातों फ़ोन में मैं रखूंगा Honor Play को वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से। उसके बाद आप Asus Zenfone 5Z consider कर सकते हैं, उसके बाद आप Zenfone Max Pro M1 consider कर सकते हैं। तो अगर आपको खेलना है PUBG जो कि बहुत ही पॉपुलर गेम है, तो ऐसे में यही फ़ोन आप कंसिडर करिए। इन सातों फ़ोन में कोई भी आप फ़ोन लेंगे तो आपको गेमिंग के अंदर बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। हालांकि थोड़ा बहुत इश्यूज नोटिस होंगे डिपेंडिंग कि कितना पैसा आपने खर्च किया, कौन सा फ़ोन लिया है, लेकिन फिर भी गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पे बेहतर रहेगी। बाकी और कोई भी जो मार्केट में फ़ोन्स हैं उनके ऊपर PUBG खेलेंगे और इनके ऊपर खेलेंगे तो बेहतर परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे मिल जाएगी इन सातों फोन में। तो कुछ इस तरह से था यहाँ पे वीडियो। एक और चीज़ बता देता हूँ इंपॉर्टेंट, अगर इस तरह के वीडियो आपने देखने हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो, लाइक बटन तो दबाई दिया करो, इतना सा तो लाइक बनता है आप लोगों के लिए, इतनी बढ़िया लिस्ट निकाली है। फिलहाल इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद, वंदे मातरम।
The better get on, the better get on.